Very honest, मैं ने चूज नहीं किया था, इस स्थान ने मुझे चूज किया था, क्योंकि मैंने शुरवाद 6 साल की उमर से की थी उसमें आपको पता ही नहीं होता है कि करियर क्या होता है, काम क्या होता है तो मैंने कुछ भी सोचा नहीं था, मेरे सामने चीजे आती गई, मुझे अच्छी लगती गई और मैं करती गई, और इसलिए मैं हमेशा कहती हूँ, अपने अंदर के बच्चे को जिन्दा रखिये क्योंकि वो कभी भी ये नहीं देखता, इससे मेरा फाइदा होगा, या उसको अच्छी लगती है चीज और वो करता है तो मैंने वो बच्चपने में मुझे वो चीज अच्छी लगी और मैंने उसको किया और फिर अपने आप ही सामने चीज आती गई, चाहे फिर वो भजन आए, फिर कथा आई, मोटिवेशनल सेशन्स आए जो जो सामने आता गए और जो जो मुझे लगा कि मेरे बस की बात है, मैं कर सकती हूँ, वो मैंने किया और फिर मुझे पता ही नहीं चला कि कब सिच्वेशन कहा हो गई, जब मुझे समझने का मौका मिला कि चलो कुछ बनते हैं, मैं अलरेड़ी बन चुकी थी कई ऐसे exercises है, जो आपको help करती है concentration के लिए, तो जो मैं exercise follow करती हूँ, वो listening practice है, कि मैं सोने से पहले या सुबह उटके, कुछ देर, 5 minutes, 10 minutes, मैं बिलकुल शान्त माहूल में, और मैं sound सुनने की कोशिश करती हूँ और ऐसा माना जाता है, कि जिस दिन आपको 5 से जादा sound सुनने लग जाए, और 5 का मतलब हुआ कैसा नहीं, कि आपके घर में TV और Mixi और सब चल रहा है, तो आप कहें कि अरे भई, 5 sound सुनाए दे दिये, नहीं, जब शान्ती हो, तो वो एक बहुत अच्छी practice है, जो आपके द जल्दी पाँच शावाज उसे जादा सुनाए देने लग जाए, बच्पन से जो आपने किया अभी तक, वो तो matter करता ही है, for example, अगर आप बच्पन से ही, सिरफ computer पर ही अपना time pass कर रहे हो, या mobile पे, जो आजकल बड़ा common हो गया है, तो आपकी जो concentration power है, वो passive way में तो अच कर रहे हो, तब तो आपका mind वहाँ पर लग जाएगा, लेकिन जब खुद ध्यान लगाने की बारी आएगी तो आप नहीं लगा पाऊगे, active concentration आप नहीं कर पाऊगे, और वो ही आपका question है, कि जो अपनी active concentration power है, उसको कैसे बढ़ाय जाए, यानि कि आप जब चाहे, जहां चाहे, जितनी देर के लिए चाहे, उतनी देर के लिए अपना ध्यान लगा सके, और जब चाहे, वहाँ से ध्यान हटा सके, इसी को कहेंगे ना कि actual में आपका जो ध्यान है, वो आपके control में है, नहीं तो इतना कुछ है इस दुनिया में, वो तो सब खीचने के लिए तयार पैठे हैं आपके ध्यान को, आपकी attention को, अगर financially बात करी जाए तो आज की rate में सबसे ज्यादा जो value है, वो आपकी attention की है, जितनी भी companies हैं, उनके लिए सबसे important है आपकी attention, अगर आपकी attention आपके हाथ से निकल जाती है और उनके हाथ में चली जाती है, तो वो हो जाएगा ज जो वो चाहते हैं, यानि उनको profit हो जाएगा, आपको नुपसान होता है, हो जाएगा, तो अब सवाल उठता है, उसको कैसे बढ़ाए जाए, chess बहुत अच्छा तरीका है, उसको बढ़ाने का, sports से आपकी concentration power बढ़ती है, जैसे मुझे badminton बहुत पसंद है, तो badminton में सारा ध्यान कहां पर होता है, शटल के उपर, और कोई thought mind में आ ही नहीं सकता, क्योंकि अगर वो आया, तो शटल से आपका ध्यान हट गया, और आप हाड जाओगे, तो sports is another way of doing it, उसके अलावा, जैसे इन्होंने बताया, listening, again, very powerful, बहुत तरह की sounds है, बहुत तरह की vibrations है, इस universe में, बढ़ हमारा ध्यान नहीं है उसकी तरफ, कुछ gross है, कुछ subtle है, तो जैसे जैसे हम subtle जाते हैं, तो ऐसी बहुत सारी vibrations हमारी पकड़ में आती है, जो normally लोगों की पकड़ में नहीं आ पाती है, क्यों, क्योंकि उनका ध्यान दो जगे पे होता है, या तो इस दुनिया में जो देखोगे, आपका जो ध्यान है, वो आपकी पकड़ में आने लग जाएगा. तो मैं हम यह चीज कैसे, मतलब उनको कैसे समझाई जाए, कि यह चीज कितनी important है और उसकी importance क्या है? मेरे हिसाब से, और I think मेरे क्या पुरी दुनिया के हिसाब से, जो भी spirituality को ठीक से समझता है, यह young age process ही है. जैसे अगर आप religious way में भी सुने, तो भगवान को हम कुछ भी चढ़ाते हैं, वो fresh होता है. प्रशाद है, fool है, कुछ भी एक दिन, दो दिन पहले नहीं होता, तुम खुद इतने पुराने होंके क्यों फिर अपने आपको चढ़ाते हैं? जब आप rigid हो चुके हैं, जब आपको आगे कुछ काम खास करना नहीं है, आप retire हो चुके हैं, तब आप उस spirituality का करेंगे क्या? आपके life में कोई challenges होंगे ही नहीं जब सामना करने के लिए, तो spirituality मतलब सिर्फ पूजा पाठ नहीं होता, मंत्र जैसा मैंने listening exercise बताई वैसे ही, मंत्र chanting भी एक बहुत बड़ी exercise है, कि आप मंत्रों का उच्छारन करते हैं meditation में, क्योंकि जो power, जो vibrations, वो sound रखते हैं, वो I think द यही समझाना है, कि आप spirituality का मतलब एक तो पहले यह perspective हटा दे, कि हम सब त्याग देंगे, हम सब छोड़ देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता, गीता जी में spirituality का ग्यान उसको दिया गया है, जिसको आगे जाके राजा बनना है, अर्जुन को, उसके पास क्या luxury नहीं है, राज यही स्पिरिच्वालिटी है, कि बाहर की चीजे यहां ट्रबल ना कर सके, बस इतना ही करना है, कि क्या मैं सब को छोड़ छाड़ के चला जाओ, और भगवान कृशन उसको क्या बोल रहे है, कि अभी जो तुमें करना है, उस पर ध्यान दो, सब को छोड़ना सोलुशन नही है, खुद को पहचानो, कि तुम क्या हो, जो प्रॉबलम की पूरी की पूरी जड़ थी वहां पर, वो यह थी कि अरजुन भूल गया था कुछ देर के लिए, कि वो एक्चुल में कौन है, जैसे हम भूल जाते हैं, तो भगवान उसको याद दिलाने का काम कर रहे हैं, कि त उसमें यह जो बाते हैं, इनकी बाते, मेरी बाते या कहीं भी हमारे जो scriptures में बाते हैं, वो किस तरह से आपको काम आ सकती हैं, वो करने में जो अभी आपकी life की stage में, इस point पर आपके लिए करना सबसे important है, तो spirituality दो तरीके की हो गई, एक वो जो आपको भटका रही है, यानि कि वो लोग जो खुद अच्छे से नहीं समझ पाएं scriptures को वो आपको क्या कहेंगे कि सब कुछ छोड़ दो और दूसरे वो जो एक्चुल में समझ गए है कि क्या बात करी जा रही है तो वो आपको क्या कहेंगे कि जो भी कर रहे हो उसको करो अच्छे से करो पुरे ध्यान से करो पुरी इमानदारी से करो उसमें कोई कमी मत छोड़ो क्योंकि यही आपको help करेगी life में आगे कुछ भी करने के लिए अगर आज आप अपने काम को ढग से नहीं कर पा रहे तो कल अगर spirituality में आपको कोई inquiry करनी है scriptures को समझना है क्या वो आप इमानदारी से कर पाओगे आप अगर अपना काम ठीक से कर रहे है आपके intentions अच्छे है आप honest है आप patience रख रहे हैं आप spiritual है तो इसलिए आपको बस अपना काम जो उनोंने सही का एकदम ठीक से इमानदारी से करना है क्योंकि अगर यहां इमानदार नहीं क्योंकि जो आपका काम है तो फिर कहीं और इमानदारी के बात ही क्या कर सकते हैं और खुद भी दूसरों के अच्छे दोस्त बने दोस्ती बहुत बहुत ज़रूरी होती है और इस पे भी मेरा एक छुटा सा वीडियो है कि आप फ्रेंज को identify कैसे करे या वो ही जो qualities है वो खुद में भी कैसे लाए तो सबसे पहली quality यही है कि हम जो सिर्फ Saturday Sunday इन दोस्तों से party करने के लिए मिल रहे हैं वो आपके दोस्त नहीं होते हैं वो आप बस entertainment के लिए आपको मस्ती करना है मज़ा करना है तो आप मिल रहे हो लेकिन actual जो आपके दोस्त होते हैं वो आपको भी सिखाते हैं आप उनको भी सिखाते हैं वो आपके साथ grow करते हैं और जैसा आपने का essence जैसे मैं मेरे parents के जो दोस्त है सालों से एक के दुख्य हैं लेकिन अभी तक है और अभी भी हम कई बार ऐसा लगता है कि आप ऐसे कैसे बात कर रहे हैं उनसे तो वो कहते हमारे दोस्तों को अपने दोस्तों जैसे समझना कि हम एक दो बोल देंगे या एक दो चीज़े हो जाएंगे और हमारी दोस्ती तूट जाएगी हमारी दोस्ती इस चीज़ पर नहीं बनी है वो अगर महनों भी एक दूसरे से नहीं मिल रहे है या एक साल तक भी उन्होंने बात नहीं की है वो एक साल बात भी फोन करते तो वो वैसे ही होते हैं जैसे वो एक साल पहले थे जहां उनकी बात शूटी थी बिलकुल वैसे तो सबसे पहली चीज की यही कि जरूरी नहीं है आपको अपने दोस्तों से हर एक interval में मिलना है तब ही आपकी दोस्ती कायम रह सकती है क्योंकि अब आप लोग आगे भढ़ रहे हैं बिजी हो रहे हैं, काम कर रहे हैं, दूसरे शहरों में पढ़ने जा रहे हैं अगर आपकी दोस्ती सिर्फ मिलने मिलाने से और मस्ती करने से तो वो दोस्ती नहीं है तो यह सबसे पहली चीज है कि जो आपको आपके सिचुएशन को समझे आप उसके सिचुएशन को समझे कि दोस्ती है पर जिंदगी भी है, काम भी है, मेहनत भी है, परिवार भी है सबसे बड़ी तपस्या, सबसे बड़ा तप मैं कहती हूँ ग्रहस्त जीवन ही है उसमें आपको इतना कुछ करना पड़ता है वो एक सिचुएशन को समझना जरूरी है दूसरा, आजकल जो एक ट्रेंड बन चुका है कि फ्रेंड सपोर्टिव होने चाहिए तो सपोर्टिव का मतलब यह नहीं कि तुम गलत भी करो तो जो करन और दुर्योधन की दोस्ती थी कि नहीं भई पाप भी कर, मार, गलत कर मैं तो साथ खड़ा हूँ यह दोस्त नहीं होते हैं अभी इसके बारे में मैं बात करें यह दोस्त नहीं होते हैं दोस्त आपको आपके पास खड़े रहेंगे सपोर्ट में लेकिन यह हर वक बताएंगे कि तुम गलत हूँ, तुम गलत कर रहे हो, इसकी सजा मिलेगी, तो यह सचे दोस्त होते हैं, तो आप या तो कहते हैं कि कृष्ण जैसे दोस्त बनू, खुदी बनू, बात यहीं आती है, कृष्ण जैसे ढूनने से पहले, कृष्ण जैसे दोस्त बनू, कि जो हर वक्त बताने कृष्ण कभी अलग नहीं हो अरजुन से जब वो कहने लगा कि मैं नहीं लड़ सकता यह नहीं उन्होंने उस वक्त बहुत डाटा कि शत्रिय है ये तरीका है बात करने का ऐसे बोलते हैं तो इतना बड़ा महाबाहू है बड़े बड़े नाम बताए याद दिलाया कि तुम कितने अच्छे हो तो सबसे बड़ा दोस्त का I think quality यही है जो supportive है लेकिन गलट चीज़ों में नहीं है वो हर वक्त सही के लिए आपके पास खड़े हैं और तीसरा जो मैं सबसे अच्छा कहती हूँ कि आपकी और उनकी जरूर करोगे कि यह human nature है आप जिसके जादा समय बिताते हो दिरे दिरे उसकी qualities कुछ आपके अंदर आती है तो जरूरी है कि वो behavior वो pattern, वो mentality, वो mindset match होनी चाहिए यह दोनों की तभी आप एक साथ grow कर सकते हैं वरना वो ही Saturday, Sunday मिलना और जिंदगी खराब करना यही हो पाएगा बस Excellent point यह समझना इतना important नहीं है कि दोस्ती क्या है यह समझना जादा important है कि दोस्ती क्या नहीं है अगर आपका जो दोस्त है वो कुछ गलत कर रहा है तो उसका साथ देना दोस्ती नहीं है क्योंकि अगर आप गलत में भी उसका साथ दोगे तो वो और पाफुल हो जाएगा वो और बड़ा गलत काम करेगा करी बार लाइफ में ऐसा पॉइंट आ जाता है जो एक धरम संकट के जैसा होता है जहां पर जा करके आपको साफ नजर आ रहा होता है कि यह जो इंसान है यह सिर्फ अपना ही नहीं मेरा भी सर्वनाश कर देगा ऐसे लोगों को छोड़ देना दोस्ती है फिर अगर उसके अंदर इंसानियत वापिस से जागती है तो वापिस से वो अगर आपके पास में आता है तो ठीक है नहीं आता है तो कोई बात में छोड़ दो ऐसे दोस्त को तो बड़े ध्यान से चुनना अपने जो दोस्त हैं जो नहीं ने कहा संगती बहुत इंपोर्टेंट है लाइफ में इसलिए पहले के जमाने में सत्संग की इतनी वैल्यू होती थी हर घर में एक सत्संग ओल होता था एक जमाने में आज जैसी हम सत्संग का नाम सुनते हैं हमारे माइन में कुछ और ही आने लग जाता है सत्संग मतलब सत्यके संग मतलब भक्ती क्या होती है आज ये जमाना लग हो गया है कि भगवान से भी लिन दिन का मामला चल रहा है कि आप मिला ये काम कर दो तो ये हो जाएगा और काम एक भी नहीं हुआ तो भगवान बदल ले कि वही कहीं और माथा टेकते हैं यहां तो काम हो नहीं रहा तो ये भक्ती नहीं होती तो एक तो जो perception भक्ती का बन गया है कि भजनकीरतन पुजा पाठ कर लिया और भक्ती हो गई भक्ती का असल मीनिंग है surrender समर्पन और समर्पन व्यक्ती कब करता है जब पहला चीज विश्वास होता है कि वो जो भी करता है वो सही करता है मुझसे कई बार लोग पूछते हैं कि आप बहुत ज़ादा depression में नहीं जाते हैं या कोई आपने सब कुछ देखा है चाए struggle है, insult है, rejection है हर field में हर चीज होती है अगर आगे बढ़ रहे हैं कोई position पे जाने की कोशिश कर तो आपको इनका सामना करना पड़ेगा ये जिन्दगी के साथ आता है तो आपको सामना लेकिन मुझे कभी दिक्कत नहीं दिये चीज़े, क्यों? क्योंकि जो मैंने का समर्पन, मुझे पता है कि एक ऐसी शक्ती उपर वैठी है जो मेरा बुरा नहीं चाहती तो कई बार बुरी चीज़े भी मेरी जिन्दगी में हो रही है मुझे पता है वो मेरे अच्छे के लिए है क्योंकि वो कर रहा है तो ये समर्पन, ये भक्ती है तो ये आपको हारने नहीं देती क्यों हारेंगे आप क्योंकि आपको पता है ना कि वो हारने देगा नहीं तो आप अपने आप आप गिरे आप फिर उठेंगे कि नहीं भाई अभी गिरना शायद जरूरी होगा उसका इशारा है इसलिए चलो फिर उठते हैं फिर आगे बढ़ते हैं तो अर्जुन ने भी जब समर्पन की बात गीता जी में आती है तो कई लोग कहते हैं कि धरम का मतलब होता है अंध विश्वास नहीं क्योंकि अगर अंध विश्वास होता गीता अगर सिर्फ भगवान की बात होती तो दो पन्ने में खतम हो गई होती ये दोनों के बीच की बात है जिसमें अर्जुन ये जानते हुए के सामने कौन खड़ा है क्वेश्वान करने के तो कोई सवाल ही नहीं था वहाँ पर कि भगवान लड़ने बोल रहा है क्या क्वेश्वन करना पर उसने कंटिनूसली क्वेश्वन किये हैं पर उसका भी नाम आया था समर्पन कि वो समर्पित होकर क्वेश्वन कर रहा था कि ये जो खड़ा है, ये मेरे हर सवाल का जवाब जानता है, ये मुझसे कभी कुछ गलत काम नहीं कराएगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं अपनी जिग्यासा बाहर नहीं निकालूंगा, मैं अपने questions पूछूंगा, तो भक्तिकार्थ यही होता है कि पहला निशकाम हो जाता है, कोई बच्चा गलत आपने देखा है क्या, छोटा सा बच्चाई डॉन बनने के बारे में सोच रहा है, वो तो बच्चाई होता है, मासूम होता है, सच्चा होता है, तो भगवान इसले कहते हैं बच्चे भगवान का रूप है, वो एकदम प्यॉर होते हैं, पास यह नहीं था वरना कर देखा जाए इनी सिच्वेशन में कई लोग है जो काम करके आगे बढ़ जाते हैं तो करने वाला तो कर लेगा नहीं करने वाला इल्जाम लगाएगा तो वह इल्जाम अभी हमें ऐसे दिखता है एक ऐसा कोई है जो सामने तो खड़ा नहीं है भग इसको नहीं पता कि भगवान के पास पीछे एक बड़ा सा टेडी बैर रखा है और भगवान उसको कह रहे है कि बस दे दो और मुझ पे विश्वास रखो कि वो दे दो छोटी चीज जो तुमसे आपको वो बुरी लग रही है उस वक्त कि मिरे साथ गलत हो गया या मेरा छोटा काम नहीं हुआ मैंने तो इतनी पूजा की थी इतना काम किया था शायद तुम उस काम के लिए नहीं बने हो तुम और बड़े चीज के लिए बने हो त दो चीजे जो भक्ती में तीसरा हम जब करते है सत्संग जो उन्होंने कहा सत्संग का एक सत्य के संग तो सत्य कौन है जब हम शास्त्रों में देखते हैं सबसे पहला श्लोग रुश्रीमत भगवत में आता है वो भगवान का स्वरूप बता रहा है उसमें सचिदानंद तो सबसे पहला है सच जो कहा गया सच की रहा पर चलो जो हम ये आपने एक्जाक्ट वर्ड उस वक्त बोले मैं अपनी कथा में भी कहती हूँ कि आजकल हम इतनी छोटी छोटी बातों पे जूट बोलते हैं कि हम किसी से मिलने जा रहे हैं और हम घर से भी नहीं निकला अरे पांच मिनिट अरे सिगनल पे खड़ा हूँ अरे बस पहुंट गया अरे क्या हो गया वो दो बाते तो सुनाएगा ना सिर्फ कि तुम समय लेकर नहीं आए पर हम इतनी इतनी सी बातों में जूट बोल रहे हैं यह हमें लगता है कि कोई बड़ी बात नहीं पर यह बहुत ब बठिन है जिन्दगी आसान नहीं है किसी के लिए नहीं भगवान के लिए भी नहीं हुई आप राम जी को उठाइए क्रिश्न जी को उठाइए जब तक यहां रहे कोई सुखी नहीं रहा यहां पर आपको सुख खुद ढूढना पड़ता है आपको अपना जीवन खुद निकालना पड़ता है अपने choices को लेकर तो इसलिए पहला सत है दूसरा चित है awareness हम aware नहीं है चीजों को लेकर हम ignore करते है awareness और ignorance यह opposites हो गए कि आप कोई भी चीज आपको समझ नहीं आ रही है नहीं है मैं अधिकतर नास्तिक लोगों को आप देखिए उनको अगर पुछे न नहीं मानते बस नहीं है दिखा नहीं मुझे नहीं दिखा तो नहीं है तो तुम्हें तो बहुत चीज़े नहीं दिख री मेरे पापा इस पर मैंने बढ़न से question किया था कि मुले तो पापा कैसे जवाब दे पापा बूले उनको पुछना उन्होंने अपने पर दादा को द देखा था देखा तो नहीं होगा सुना है दादा से सुना है पापा से सुना है कि थे मैंने तो नहीं देखा तो मैं बोल दूँ थे ही नहीं कुछ तो सच्चाई होगी उसको ढूनने की कोशिश करो मैं धरम के लिए हमेशा कहती हूं कि आपको ढूनना पड़ेगा भगवा मेरे पापा ने मुझे एक बात करी थी भगवान मानने की चीज है जानने की नहीं जानना क्या होता है पहले इस्तमाल करे फिर विश्वास करे कि पहले देखेंगे है की नहीं है फिर बताएंगे तो तो भगवान है वो कहेंगे देख मैं भी घुमाता हूँ वो भगवान है भई वो अपने आप जना देंगे वो कहा है तो भगवान के लिए वाना के पहले आपको मानना पड़ता है दाटे सरेंड़ कि मैं मानता हूँ मैं इसलिए पढ़ रहा हूँ अधिकतर लोग अभी पढ़ क्यों रहे है जान क्यों रहे गलत साबित करने के लिए और दुनिया के लिए आप किसी भी चीज को जानने की कोशिश करो तो सिर्फ एक खाली दिमाग से जानने की कोशिश करो अपने दिमाग से नहीं कि मुझे गलत साबित करना इसलिए पढ़ता हूं चलो तो फिर आपका दिमाग सीधा उस गलत बात पर सुनने वाली चीज, और आप कहीं भी दो लोगों को देखे, वो बोलेगा, मैं बुलता हूँ, नहीं नहीं, मैं बुलता हूँ, दुख देखे, किसी के प्रॉब्लम्स कोई एक बोलता, रहे मेरी जिंदगे अच्छी नहीं चारे, वो बोलता, रहे मेरी उससे भी खराब है, आप किसी से मदद भी कहा मांगेंगे, कि वो एक दुख सुनाओ, वो चार सुनाता है, क्या ही मदद मांगे कि तो मेरे से दुखे, तो मेरे से और फान रुपे रगवाई, तो लोग हर वक कोई सुनना नहीं चाहरा, और सुन भी रहे हैं तो इसलिए कि ताकि बस मैं बोल सकूं, कि ये खतम करें बस, जल्दी से चुप हो, ताकि मैं बोलूं, तो ये बंद करिये, भगवान ने अर्जुन की पहले पूरी बात सुने थी, एक ब सुनेंगे, उतना सीखेंगे, क्योंकि बोलोगे तो वही जो आता है, पर सुनोगे तो कई बार ऐसी चीज़े पता चलेगी जो नहीं पता, जो नहीं आता है, तो सत्संग यही है, आप लोगे काम करो, अपना मुबाइल आन करो, और अपने घर पर पोल कर दो कि शाम तक हम मेरा मन तो नहीं है, मेरा मन तो नहीं है यहां से आज उठने का, मेरा मन आराम से बैठ करके इन से सुने का, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन I am not sure कि इनके पास में इतना टाइम होगा यह नहीं होगा, आप लीज, I am sorry, मैं आपको इंटरूरत कि आपको आप का मतलब actually permanent happiness होता है, जो आपको भगवान के साथ ही मिलता है, कि आपको किसी की जरूरत नहीं है, बाकी सब कुछ temporary है, और temporary खुशियों के लिए भगवान ने अरजुन को लड़ने के लिए इसलिए नहीं बोला था कि तो राज्य मिल जाएगा, खुशी मिलेगी, पैसा मिल नहीं, एक permanent happiness थी कि मैंने अपना काम अच्छे से किया, उसके लिए लड़ो, तो जो भी काम कर रहे हो, permanent क्या है उसमें वो देखो, और यह आपकी success पे भी काम आता है, भगवान जिसे अब हम कहते ना कि दुनिया में कुछ सच नहीं है, संसार सच नहीं, इसका मतलब क्या छ दुख आ रहा है, तो depression में मत जाओ, क्योंकि आप जानते हो, यह भी permanent नहीं है, temporary है, कल फिर ठीक हो जाएगा, खुशी आ रही है, तो घमन मत करो, यह भी निकल जाएगा, यह position भी जादा समय तक रहीगी नहीं, तो उसको रखने के लिए काम करते रहो, तो भगवान हर लाइफ में सब enjoy करिये, पर अगर उसको जानते होए करोगे कि यह permanent नहीं है, तो जैसा मैंने का वो यहाँ जाएगा नहीं, जैसे एक पक्षी है, आप पेड़ पे उसको बिठा दो, और फिर जिस ब्रांच में वो बैठी उसको काटने लोगो, और जब तो ब्रांच नहीं गिरेगा वो नहीं हटेगी, तो उसको ब्रांच में भरोसा ही नहीं, उसको पता यह रहेगा न, उसको अपने पंखों पे है, कि वो जैसे ही गिरेगा मैं उड़ जाओंगे. एक सॉंग अगर आप प्लीज, उस पे हम एंड कर सकते हैं सेशन को, अगर आपको कोई प्रॉबिम ना होते हैं, प्लीज. सब काम हो रहा है, मिरा अपकी कृपा से सब काम हो रहा है.